तो आइए स्टूडेंट स्टार्ट करते हैं अपनी आज की क्लास, जिसमें हम आगे बढ़ाएंगे मैथ्स का topic time and distance. So students, time and distance में सभी थ्योरम्स कर लेने के बाद अब टाइम आ गया है Practice Questions करने का। सो स्टूडेंट्स, अब मैं मिसलेनियस क्वेश्चंस आपको कराने वाला हूं, जिससे आपको थ्योरम को किस तरह से यूज किया जाता है, कौन से क्वेश्चंस में लगती है, उसका आइडिया हो जाएगा। तो आइए स्टूडेंट शुरू करते हैं आज की क्लास। सो सबसे पहले मैंने बहुत आसान क्वेश्चंस उठाए हैं, लेवल वन के क्वेश्चंस, उसके बाद धीरे-धीरे हायर लेवल के क्वेश्चंस की तरफ बढ़ेंगे। तो पहले क्वेश्चन में लिखा है students, a train is moving with a speed of 180 kilometre per hour, its speed in metre per second. So पहले क्वेश्चन में कुछ खास दम नहीं है। यहां पर आपको एक ट्रेन दी हुई है और इसकी स्पीड दी हुई है किलोमीटर पर आवर में, आपको उसकी स्पीड मीटर पर सेकंड में निकालनी है। तो स्टूडेंट्स हमको पता है कि किलोमीटर पर आवर से मीटर पर सेकंड में स्पीड निकालने के लिए मल्टीप्लाई करना है फाइव अपॉन एटीन से। सो अगर 18 और 180 को आप काट देते हो तो यहाँ पे 10 आ गया, तो इसका मतलब 50 मीटर पर सेकंड जो है उसका आंसर आएगा, जो कि ऑप्शन नंबर डी है। ये तो सबसे आसान क्वेश्चन हो गया। सेकंड क्वेश्चन देखते हैं। A train travels at 82.6 kilometre per hour, how many metres will it travel in 15 minutes? So students, ये क्वेश्चन थोड़ा सा घुमा के उन्होंने दिया है। यहाँ पे ट्रेन की स्पीड तो बिल्कुल सेम तरीके से उन्होंने दी है, speed of train 82.6 kilometre per hour, और यहाँ पे आपसे पूछा गया है स्टूडेंट्स कि 15 मिनट में वो ट्रेन कितना डिस्टेंस ट्रैवल कर लेगी, तो डिस्टेंस पूछ लिया इस बार आपसे। तो स्टूडेंट्स आपको इसमें स्पीड को मीटर पर सेकंड में चेंज करना होगा, क्योंकि उन्होंने क्वेश्चन में मीटर पूछ लिया है। सो अब क्या करेंगे, सबसे पहले इसको बिल्कुल उसी तरह 82.6 को मल्टीप्लाई करेंगे फाइव अपॉन एटीन से, और देख लेते हैं किससे कट रहा है स्टूडेंट्स। आप देख सकते हैं कि ये 9 से तो नहीं कट रहा है, चलिए इसको 2 से काटते हैं। यहाँ पे 9 आ गया और यहाँ पे 4 1 3 आ गया, पॉइंट लगाना मत भूलिएगा, ठीक है। अब इतना ही इसको सॉल्व किया जा सकता है। सो स्टूडेंट्स 5 से मल्टीप्लाई कर लेने के बाद ये हो जाएगा 5 1 5 1 6 यहाँ पे आ जाएगा और 4 5 20 अपॉन 9 आ जाएगा। अब हमको क्या करना है, ये स्पीड तो मिल गई है मुझे मीटर पर सेकेंड में स्टूडेंट्स, मीटर पर सेकेंड मतलब एक सेकेंड में इतने मीटर वो चल लेती है। क्वेश्चन में दिया हुआ है टाइम, तो टाइम भी उन्होंने क्या दिया है, घुमा के दिया है, 15 मिनट्स दे दिया है, जो कि मुझे सेकंड्स में चेंज करना होगा, ठीक है। तो सेकंड्स में चेंज करने के लिए मल्टीप्लाई बाय 60 कर देता हूं। सो 15 मल्टीप्लाई बाय 60 क्या होता है स्टूडेंट्स, 900 हो जाता है, 900। तो इसका मतलब 900 सेकेंड्स। क्लियर। अब मैं फॉर्मूले में पुट कर देता हूं, मुझे निकालना क्या है, मुझे निकालना है कितनी दूरी उसने तय की, इसका मतलब डिस्टेंस। तो डिस्टेंस का फॉर्मूला होता है स्पीड मल्टीप्लाई बाय टाइम, और स्पीड जो है वो है 206.5, 206.5 अपॉन 9 मल्टीप्लाई बाय 900 कर दूंगा स्टूडेंट्स। देखिए 9 से जब ये 900 कटा तो यहाँ पे 100 आया। अब आपको क्या करना है, 100 से जब इसको मल्टीप्लाई करना है तो कुछ नहीं, पॉइंट को दो बार राइट साइड भेज देना है, मतलब इस नंबर को बड़ा कर देना है। तो ये हो गया फाइव के बाद गया एक बार और उसके बाद एक जीरो आपने लगाया एक्स्ट्रा, तो एक जीरो और आ गया। इसका मतलब आंसर आएगा two zero six five zero, two zero six five zero, जो कि टू जीरो सिक्स, सॉरी यहाँ पे जीरो लगाना मैं भूल गया, टू जीरो सिक्स फाइव जीरो जो कि ऑप्शन नंबर डी है। क्लियर? इतने मीटर्स पंद्रह मिनट में वो तय कर लेगी। स्क्रीनशॉट लीजिए स्टूडेंट्स, फिर आगे बढ़ते हैं। सो स्टूडेंट्स बढ़ते हैं अगले दो क्वेश्चंस की तरफ। An athlete runs 200 meter race in 24 seconds, his speed is. So students यहां पर आप देख सकते हैं एक एथलीट है जो कि 200 मीटर दौड़ रहा है, इसका मतलब ये आपको डिस्टेंस दिया हुआ है क्योंकि मीटर लगा हुआ है सिर्फ, और यहाँ पे टाइम भी दिया हुआ है 24 सेकंड्स में, और पूछा है इसे स्पीड। तो स्टूडेंट्स यहाँ पर आप देख सकते हैं ऑप्शंस तो मीटर और सेकंड में दिए हुए हैं, सॉरी ऑप्शंस तो किलोमीटर पर आवर में है, लेकिन जो क्वेश्चन में आपको दिया हुआ है मीटर पर सेकंड में, तो यहाँ पे आपको थोड़ा सा चेंज करना पड़ेगा। कैसे? सबसे पहले तो मैं स्पीड निकाल लेता हूँ। फॉर्मूला क्या होता है? Distance upon time. So distance कितना ट्रेवल कर लिया है 200 मीटर अपॉन टाइम कितना है 24 सेकेंड्स। तो इससे क्या होगा, स्पीड आ जाएगी मेरी, और इसको चलिए काट देते हैं, ये 8 से जाएगा, एट टू सिक्सटीन, एट फाइव और एट थ्री ट्वेंटी फोर। पीछे लिख दीजिए मीटर पर सेकेंड। स्पीड तो आ गई मेरे पास। अब मुझे इसको ऑप्शन के हिसाब से एडजस्ट करना होगा, तो इसका मतलब किलोमीटर पर आवर में चेंज करना होगा, और किलोमीटर पर आवर में चेंज करने के लिए 18 अपॉन फाइव से मल्टीप्लाई करना होगा इस बार। तो ये देखिए यहाँ पर 5 से कट गया और ये यहाँ पे 6 से कट गया, तो 30 जो है वो मेरा आंसर है, ऑप्शन नंबर डी आ चुका है 30 किलोमीटर पर आवर। तो स्टूडेंट्स ध्यान से समझ लेना, यहाँ पे कंफ्यूजन क्या हो जाती है ये सुनिए। कंफ्यूजन ये हो जाती है कि 200 और 24 निकाल के आप स्पीड तो निकाल लेते हैं, लेकिन जब आप यहाँ पे आते हैं ऑप्शंस देखते हैं कोई ऑप्शन नहीं होता, तो वहां पे फिर आप सोचते हैं कि मुझसे कोई गलती हो गई और आपका कॉन्फिडेंस डाउन हो जाता है। तो कोशिश करके स्टूडेंट्स देख लीजिएगा यूनिट ऑप्शंस में कैसे दिए हुए हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन करेंगे। A man riding his bicycle covers 150 metre in 25 seconds. तो इसमें भी स्टूडेंट्स आपको कुछ ऐसे ही दिया हुआ है, डिस्टेंस दिया हुआ है और टाइम दे दिया है। What is his speed in kilometre per hour. तो लगभग बिल्कुल सेम ही क्वेश्चन है। तो आप देख सकते हैं यहाँ पर डिस्टेंस आपको 150 दिया हुआ है, तो स्पीड निकाल लेते हैं। डिस्टेंस अपॉन टाइम होता है स्पीड का फॉर्मूला। डिस्टेंस क्या दिया हुआ है स्टूडेंट्स, 150 अपॉन 25 हो गया टाइम, इसको काट के क्या आ जाएगा, 6 आ जाएगा और मीटर पर सेकंड में आएगा। क्यों, यहाँ पर मैंने मीटर और सेकंड को पुट किया था, लेकिन क्वेश्चन में ऑप्शंस क्या दिए हुए हैं, किलोमीटर पर आवर में, तो बिल्कुल उसी तरह मुझे 18 अपॉन 5 से इसको मल्टीप्लाई करना है स्टूडेंट्स। सो 18 6 क्या होता है, 108 होता है, अपॉन 5 कर दीजिए, ये हो गया two one point eight, twenty one point eight, twenty one point six होगा, सॉरी ट्वेंटी वन पॉइंट सिक्स होगा स्टूडेंट्स, तो इसको करेक्ट कर लीजिएगा किलोमीटर पर आवर। तो यहाँ पे ऑप्शन नंबर बी जो है वो करेक्ट आंसर है। इस तरह से आपको बेसिक क्वेश्चंस करने हैं Time and Distance के। स्क्रीनशॉट ले लीजिए, फिर एक क्वेश्चन होमवर्क ले देता हूँ।
तो स्टूडेंट्स आप देख सकते हैं क्वेश्चन नंबर फाइव मैंने आपको होमवर्क के लिए दे दिया है, इसको पढ़िए, समझिए और जो भी आपके आंसर्स आते हैं कमेंट बॉक्स में मेंशन करना नहीं भूलिए। सो स्टूडेंट्स यहाँ पे Time and Distance का पहला पार्ट हम खत्म करते हैं, जिसमें मैंने सबसे बेसिक क्वेश्चंस उठाए थे। आई होप आपको सभी क्वेश्चंस अच्छे से समझ आए होंगे और कोई भी डाउट नहीं होगा। बहुत जल्द मिलते हैं अपने अगले पार्ट में। Till then students, take very good care of yourselves. Have a nice time. God bless you. Bye bye.